जय हिंद दोस्तों, Nalanda IAS Academy के इस ऑनलाइन सेशन में आप लोगों का स्वागत है। देखें न्यूज़पेपर में से नोट्स कैसे बनाने चाहिए और उसके में से क्वेश्चन कैसे जो है यूपीएससी के एग्जाम में आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक ये न्यूज़ आई है फ्रंट पेज पे कि दिल्ली पुलिस के ऊपर जो है 25,000 का जो है क्या लगाया गया, फाइन लगाया है, क्योंकि उन्होंने राइट के जो राइट्स जो हुए थे दिल्ली में उसको ढंग से डील नहीं किया। और स्पेशली जो है एक साहब हैं, ठीक है, जिनका उन्होंने क्या किया, FIR लिखने से मना कर दिया। तो जो साहब हैं उनका नाम है मिस्टर नसीर, ये आप देख सकते हैं इसमें, राइट। और ये नसीर जो हैं अपने सिस्टर को आ, मतलब कि लेकर आ रहे थे, बट तभी जो है उनको मॉब ने घेर लिया और उनके ऊपर जो है फायरिंग की, जिसके वजह से उनकी जो है लेफ्ट आई उसमें इंजरी हो गया। फिर इन्हें गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल ले जाया गया, बट वो आई जो है उनका लॉस हो गया। एनीवे, इस रिगार्डिंग जब उन्होंने कंप्लेन करने की कोशिश की, FIR लिखवाने की कोशिश की, तो पुलिस वालों ने जो है उनकी FIR नहीं लिखी। तो फिर इसके बाद जो है उन्हें कहाँ जाना पड़ा, कोर्ट जाना पड़ा, तब जाकर ये सारी चीज़ें हो पाई। तो इसी रिगार्डिंग कोर्ट ने जो है एसएचओ भजनपुरा पर क्या किया है, 25,000 का फाइन लगा दिया। अब सवाल ये है कि FIR यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट क्या होती है, तो आपके सामने है द फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी FIR जो इसका शॉर्ट फॉर्म है वो क्या है, information recorded by police officer. जो पुलिस ऑफिसर जो स्टेशन में होते हैं, पुलिस स्टेशन में, और वो जो आ, किसी भी क्राइम के बारे में जो वो रिकॉर्ड रखते हैं या रिकॉर्ड करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, FIR बोलते हैं। ये रिकॉर्ड कौन करवाता है, तो ये जो व्यक्ति जिसके अगेंस्ट जो है क्राइम हुआ है वो लिखवा सकता है, या कोई और भी जो है इसकी रिपोर्ट लिखवा सकता है। दूसरी बात, इसी FIR के बेस पर जो है पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट, अंडर सेक्शन 153 ऑफ CrPC यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड ऑफ 1973, ठीक है, FIR जो है लिखने का पूरा तरीका उसमें मेंशन है कि आप कोई भी व्यक्ति जो है अगर स्टेशन जाता है, पुलिस स्टेशन, और वहाँ पर जो है क्या करते हैं, वो FIR लिखवाता है, तो FIR उसके लिखी जाएगी। अगर कोई भी संज्ञेय अपराध हुआ है, कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है, तो डेफिनेटली उसकी FIR उसको लिखना कंपलसरी है, उसको मेंशन वो लिखना पड़ेगा, किसे, पुलिस वालों को। एनीवे, दूसरी चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है कि जब उसे लिखा जाएगा, जैसे जैसा वो बताएंगे वैसा वैसा लिखा जाएगा। उस FIR में सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि भाई किस डेट को जो है क्राइम हुआ, कहाँ हुआ, ठीक है, किस तरीके से हुआ, ठीक है, क्या क्या लॉस हुआ, ठीक है, कैसे इंजरी हुई, सारी बातें डिटेल से उसमें बतानी होती है, राइट। और जो उसमें लिखा जाता है वो पढ़कर जो है एक बार जो ऑफिसर जो है वो बताता है, और अगर वो उससे एग्री करता हाँ ऐसा ही है, तो वो फिर लास्ट में क्या करते हैं, साइन करते हैं और उसकी एक फ्री कॉपी जो है वो कंप्लेंट लॉन्च करने वाले को, FIR लिखवाने वाले को दी जाती है। तो दिल्ली पुलिस भी लोगों को दिल्ली पुलिस भी लोगों को अवेयर करने के लिए क्या करती है, ये ड्राइव चलाती रहती है। तो जैसे उन्होंने बताया, ये न्यूज़पेपर में ऐड आई हुई है कि it is a mandatory for SHO to lodge an FIR। Her SHO के लिए जो है FIR लिखनी क्या है, कंपल्सन है, मैंडेटरी है। If a complaint made by you disclose the commission of a cognizable offence, अगर कोई भी संज्ञेय अपराध हुआ है, कोई मतलब कि सीरियस अपराध हुआ है, हीनियस क्राइम हुआ है, तो उसका FIR लिखना जरूरी है। और you have the right to obtain a copy of the FIR, और जो भी FIR आप लिखवाएंगे उसकी एक कॉपी भी आपको मिलेगी, आपका राइट है। लेकिन हाँ, ये ध्यान रखना है, in case your complaint discloses the commission of a non cognizable, कोई छोटी मोटी मारपीट हुई है तो उसके लिए FIR नहीं होगी, लेकिन उसके लिए जो है कंप्लेंट जरूर लिखा जाएगा, ठीक है। And entry is required to be made in daily diary and you have the right to obtain a copy, ठीक है, उसकी भी कॉपी आपको मिलेगी। And you may thereafter approach the area magistrate, ठीक है, कौन सा सेक्शन, अंडर सेक्शन 155, किसका, सीआरपीसी का। सीआरपीसी मैंने आपको बताया ही था कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ठीक है, फॉर अप्रोप्रिएट ऑर्डर। तो ये सारी बातें जो है दिल्ली पुलिस न्यूज़पेपर में ऐड देके लोगों को जो है बता रही है। If such action is not taken on your complaint, you may inform the vigilance control room, जो कि 24/7 ओपन रहता है, ये नंबर दिया हुआ है। You may also file your complaint with the DCP of the district joint CP, commissioner of police of the range, special CP vigilance और commission of commissioner of the police. तो इस तरीके से FIR जो है आप लॉन्च करवा सकते हैं। दिल्ली पुलिस भी इसके लिए एफर्ट कर रही है, लेकिन उसके बावजूद कुछ एक आधा ऑफिसर जो है इसमें कमी कर देते हैं, जिसकी वजह से पूरी पुलिस को जो है शर्मिंदा होना पड़ता है। अब एक और कॉन्सेप्ट आया, वो है जीरो FIR। क्या होता है जीरो FIR? तो जीरो FIR क्या है कि आप किसी भी, this is the type of FIR which can be filed in any police station, किसी भी पुलिस स्टेशन में आप इसको क्या कर सकते हैं, लॉन्च करवा सकते हैं, ठीक है। It is irrespective of any kind of jurisdiction, क्योंकि जनरली क्या होता है कि जिस एरिया में क्राइम होता है उसी एरिया के पुलिस स्टेशन में आपको अपना FIR लिखवाना होता है। लेकिन जीरो FIR क्या है कि किसी भी जो है जुरिडिक्शन की पुलिस स्टेशन में आप जो है FIR लिखवा सकते हैं, राइट। इसको जीरो क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस एफआईआर का नंबर जो है जीरो से स्टार्ट होता है। तो जिस पुलिस स्टेशन में आपने एफआईआर लिखवाया, अगर वो जीरो एफआईआर, वो जीरो से इसको स्टार्ट करेंगे, आगे नंबर डाल देंगे, और फिर जिस जुरिडिक्शन में क्राइम हुआ है वहां के पुलिस स्टेशन को वो ये केस जो है क्या कर देते हैं, हैंड ओवर कर देते हैं। तो इसका फायदा क्या है कि जो विक्टिम है उसको धक्के नहीं खाने पड़ते। इसी के रिगार्डिंग एक मूवी आई थी पिंक, इसमें जो है जीरो एफआईआर की बात की गई है। मुझे एक और मूवी याद आती है जिसमें मुकाबला शायद थी मूवी गोविंदा की, उसमें भी जो है एक कैरेक्टर है अरुणा ईरानी, तो उनके हस्बैंड की डेथ हो जाती है। तो जब वो जाती हैं तो पहले पुलिस स्टेशन जाती हैं, काला चौकी जाती हैं, तो कहते हैं कि जी ये केस तो जो है काला चौकी का है, तो काला चौकी जाती हैं। तो जब वहां पे जाते कहते हैं नहीं ये केस क्या है, शैतान चौकी का है। फिर वो शैतान चौकी जाती हैं, तो उसके बाद जो है वो शैतान चौकी वाले कहते हैं नहीं ये केस क्या है, काला चौकी का है। तो कभी शैतान चौकी से काला चौकी, काला चौकी से शैतान चौकी, ऐसे ही उनको जो है पूरी रात वो इधर धक्के खाती रहती हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम किसी को ना आए, इसीलिए जीरो एफआईआर नाम का कॉन्सेप्ट जो है ये जो लाया गया। एनीवे, तो अब इसी के बेस पर आपके सामने एक क्वेश्चन है, which of the following statement is or are not correct about the FIR. तो पहला स्टेटमेंट है, anyone who knows about the commission of a cognizable offence can file an FIR. ठीक है कि भाई कोई भी कर सकता है, ठीक है, जो जानता है। दूसरा, it is not necessary that only the victim of the crime should file an FIR. सिर्फ विक्टिम ही नहीं, कोई भी कर सकता है, ये कह रहे हैं। तीसरा क्या है, a police officer who comes to know about a cognizable offence can file an FIR himself और हरसेल्फ। कि पुलिस ऑफिसर भी जो है एफआईआर दर्ज कर सकते हैं, या नन ऑफ these, कि भाई कोई भी स्टेटमेंट क्या है गलत नहीं है। तो अगर कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं तो आंसर डी हो जाएगा। अब आप बताएं क्या आंसर होगा इसका, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, नन ऑफ these. क्यों? क्योंकि सभी स्टेटमेंट क्या हैं, सही है, और जब तीनों स्टेटमेंट सही होते हैं और वो नॉट पूछ रहा है तो आंसर क्या होगा, डी होगा। मैं बता ही रहा हूं बार बार। अब बात करें ओलंपिक्स गेम की, India जो है टोक्यो में होने वाले ओलंपिक गेम में पार्टिसिपेट करने जा रहा है। तो चलिए कुछ ओलंपिक के बारे में भी जानें। तो मॉडर्न ओलंपिक्स की बात करें तो ये एक इंटरनेशनल सपोर्टिंग इवेंट है, यानी कि एक दो देश नहीं लेते, काफी सारे देश इसमें जो है कितने 200 नेशन जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, बल्कि उससे ज्यादा, ठीक है। नॉर्मली ये 4 सालों में होता है, ठीक है, लेकिन कई बार ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ, जैसे आपका जो है 1916 में जो है, ठीक है, ये नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि उस टाइम वर्ल्ड वार 1 चल रहा था। 1940 में ये नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि उस टाइम वर्ल्ड वार 2 चल रहा था। 1944 में ओलंपिक्स नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि उस टाइम फिर वर्ल्ड वार 2 चल रहा था, ठीक है। तो यानी कि जो पहला ओलंपिक जो आपका क्या हुआ था, कैंसिल हुआ था, वो 1916 का था, ठीक है, जो जर्मनी में होना था, राइट। अब बात करें अगली, वो क्या है कि 2020 में जो है ओलंपिक होना था, टोक्यो ओलंपिक, लेकिन कोरोना क्राइसिस की वजह से जो है ये क्या होगा, पोस्टपोन्ड हो गया। तो टोक्यो ओलंपिक पहला ओलंपिक है जो कि किसी क्राइसिस की वजह से पोस्टपोन्ड हुआ है। वहीं जो 1916 में था वो क्या हुआ था, पोस्टपोन्ड नहीं, वो क्या हुआ था, कैंसिल हुआ था, ध्यान रखना है। तो ये चार साल में होता है, ठीक है। तो इसको दो पार्ट्स में हम देखते हैं, एक समर ओलंपिक होता है, एक विंटर ओलंपिक होता है। तो समर ओलंपिक मान लो कि मतलब अभी आपका 2020 में आपका हो रहा है, ठीक है, तो फिर 2022 में कौन सा होगा, विंटर ओलंपिक होगा, ठीक है। फिर आगे 2024 में जो है फिर समर होगा, 2026 में जो है फिर आपका विंटर ओलंपिक्स होगा। तो हर ओलंपिक के बीच में क्या है, चार साल का गैप है, ये ध्यान रखना है आपने। फिर नेक्स्ट क्या, मॉडर्न ओलंपिक गेम्स कब से स्टार्ट हुए, 1896 में। कहाँ, एथेंस। एथेंस कहाँ है आपको पता ही है, ठीक है। आप देखिए जरा, अब ये आपका जो है इसका लोगो है, जरा इसका देखें, ठीक है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि ये आपको जो है बैंगल या सर्कल नजर आ रहे हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो अब ये जो ब्लू आप जो बैंगल देख रहे हैं, सर्कल देख रहे हैं, वो किसके लिए है, वो जो है यूरोप के लिए है। फिर आप जो येलो सर्कल देख रहे हैं किसके लिए है, ये ये एशिया के लिए है। ये जो ब्लैक सर्कल देख रहे हो किसके लिए है, अफ्रीका के लिए है। ये जो ग्रीन देख रहे हो किसके लिए है, ये ग्रीन जो है ये ऑस्ट्रेलिया जो कॉन्टिनेंट है उसको दिखा रहा है। फिर ये जो आप रेड देख रहे हैं किसको दिखा रहा है, ये नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका का जो कॉन्टिनेंट है उसको, यानी कि पांचों कॉन्टिनेंट का जो है रिप्रेजेंटेशन हो रहा है, ठीक है। अब देखिए ओलंपिक्स कौन कौन से हैं, एक तो मैं बता ही चुका हूं आपको समर ओलंपिक्स जो है मेन ओलंपिक यही होता है। फिर क्या है आपका विंटर ओलंपिक्स, ठीक है, इसे नॉर्डिक गेम्स भी बोलते थे क्योंकि ये स्वीडन में होता था, लेकिन बाद में इसका नाम क्या चेंज कर दिया गया, विंटर ओलंपिक्स कर दिया गया, ठीक है जी, क्लियर है। तो क्योंकि ये जो है आपका इस पर जो है आइस पर ये गेम होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, विंटर ओलंपिक्स है। जैसे स्केटिंग हो गया वगैरह, स्कीइंग हो गया, ये सब हो गया, राइट। फिर है आपका या आइस हॉकी हो गया। फिर है आपका पैरा ओलंपिक्स। पैरा ओलंपिक्स में क्या है कि जो इसमें कौन पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसमें जो है जो हैंडीकैप लोग जो हैं वो लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। फिर आया आपका यूथ ओलंपिक, इसमें 14 से 18 इयर्स के जो यूथ हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो सबसे पहले कौन सा आया, समर, फिर कौन सा आया विंटर, फिर कौन सा आया पैरा ओलंपिक, लास्ट में कौन सा आया आपका यूथ ओलंपिक। ये ध्यान रखना है आपने, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़े। तो आपके सामने एक सेकंड क्वेश्चन है, which of the following sequence is correct according to the year of establishment of the Olympic Games. इसमें पहला है विंटर ओलंपिक, आपका ये कह रहा है कि भाई पहले विंटर ओलंपिक आया, फिर समर आया, फिर पैरा ओलंपिक्स आया, फिर यूथ आया, ठीक है। अगर ये सही है तो ठीक है, नहीं सही है तो फिर हम बी पे चलें। पहले समर आया, फिर ओलंपिक विंटर ओलंपिक आया, फिर पैरा ओलंपिक्स आया, एंड then फिर आपका यूथ ओलंपिक आया। ये सही है तो ठीक है, नहीं तो फिर थर्ड पे चलें। पैरा ओलंपिक आया पहले, फिर आपका यूथ ओलंपिक आया, फिर आपका समर आया, फिर आपका जो है विंटर आया। नेक्स्ट देखें, ये कह रहा है कि डी में देखें यूथ ओलंपिक फर्स्ट आया, फिर समर आया, फिर विंटर आया और फिर पैरा ओलंपिक्स आया। तो इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा है ये आपको बताना है। तो आंसर क्या है इसका, बी, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले समर, फिर विंटर, फिर पैरा ओलंपिक्स, उसके बाद यूथ ओलंपिक, ठीक है जी। तो आंसर क्या होगा इसका, बी होगा, ठीक है। आगे बढ़े, WPI inflation जो है वो काफ़ी आगे है, मतलब काफ़ी हाई है, काफ़ी ऊपर जा रहा है। तो WPI inflation मतलब होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है, ठीक है। एनीवे, तो आप सभी के मन में एक सवाल आता है WPI और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में क्या अंतर है। तो सबसे पहले होलसेल जो होता है ये होलसेल लेवल पे तो नाम से पता चल रहा है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है ये रिटेल लेवल पे होता है, ठीक है। तो जहां से कंज्यूमर जो है गुड्स खरीदता है उसे रिटेल शॉप बोलते हैं, और जहां से जो है मैन्युफैक्चरर लोग जो है सामान खरीदते हैं उसे होलसेल शॉप बोलते हैं, राइट। ये जो है आ, किसका मेजरमेंट करता है होलसेल प्राइस इंडेक्स? ठीक है ना, measurement of first stage of transaction. भाई मैंने अभी आपको बताया, क्या बताया मैंने आपको कि जहां से मैन्युफैक्चरर जो है सामान खरीदेगा तो वो तो definitely first stage of transaction होगा, और जहां से जो है कंज्यूमर सामान खरीदेगा वो क्या होगा, फाइनल स्टेज ऑफ ट्रांजेक्शन होगा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है ये सिर्फ गुड्स में डील करता है या गुड्स को मेजर करता है, लेकिन जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है ये गुड्स और सर्विस दोनों को मेजर करता है। वैसे भी सर्विस को थोक के भाव कैसे खरीद सकते हैं, राइट। तो इसमें गुड्स एंड सर्विस दोनों आते हैं, जबकि होलसेल प्राइस इंडेक्स में सिर्फ गुड्स आते हैं। होलसेल प्राइस इंडेक्स में प्राइस कौन पे करता है? मैन्युफैक्चरर और होलसेल, मैं बता ही चुका हूं, मैन्युफैक्चरर पे करते हैं तभी इस इंडेक्स में जो है ये देखा जाता है। और वही कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में नाम से पता चल रहा है कि कंज्यूमर जो है परचेज करते हैं। तो बहुत सारी चीजें, तो सिर्फ अगर आप नाम पे फोकस करें तो आपका काम आसान हो जाता है। कौन क्या क्या कवर्ड होता है इसमें? तो मैन्युफैक्चरिंग इंपोर्ट्स, इंटरमीडिएट गुड्स जो हैं वो होलसेल प्राइस इंडेक्स में आते हैं, मशीन वगैरह, राइट, फ्यूल वगैरह, ठीक है, रॉ मटेरियल्स वगैरह, ये सारे इसमें आते हैं। वही कंज्यूमर इसमें क्या आते हैं? Food, education, transportation, medical care etcetera, ये सारी चीजें आती हैं, ठीक है। इसे पब्लिश कौन करता है? तो होलसेल प्राइस इंडेक्स को ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर, ये किसके अंडर आता है, कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? तो ministry of commerce and industry के अंदर आता है। वही कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स ये सीएसओ, सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस, किसके अंडर आता है? Ministry of statistics of programme and implementation के अंदर आता है। और होलसेल प्राइस इंडेक्स का डाटा वीकली बेसिस पे जो है आपका आता है। और देखो जो होलसेल जो डीलर होते हैं उनकी संख्या कम होती है, तो क्योंकि संख्या कम है तो इसलिए आप उनके पास बार बार जा सकते हो, तो इसलिए वीकली है। कंज्यूमर बहुत सारे हैं, रिटेल शॉप बहुत सारे हैं, तो इसलिए इनका मंथली बेसिस पे आता है, ठीक है। वैसे आपको बता दूं होलसेल का ओवरऑल जो डाटा है ये मंथली ही आता है, ठीक है। वैसे वीकली बेसिस पे करते हैं बट ओवरऑल मंथली बेसिस पे होता है, ये ध्यान रखना है आपने। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको WPI inflation के हाई होने की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम आती है ये बात आप लोग जानते हो, मैंने पिछले वीडियोस में अपनी बताई है। अब आपके सामने क्वेश्चन है third, which of the following index calculates the average price paid by consumer to the shopkeeper. तो आपको बताना कि भाई कौन सा इंडेक्स जो है कंज्यूमर द्वारा शॉपकीपर को जो प्राइस पे किया जाता है उससे कैलकुलेट होता है। तो ए है होलसेल प्राइस इंडेक्स, बी है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, सी है प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, डी है नन ऑफ दीज, ठीक है। तब आपको बताना है कि कौन सा है। तो आंसर क्या होगा? बी। नाम से ही पता चल रहा है, ये देखो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, यहाँ कंज्यूमर टू शॉपकीपर, तो बड़े आसानी से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं।
फिर एक और आपका टॉपिक आया, वो ये कि हम दो बार से इसको डिस्कस कर चुके हैं कि अफगानिस्तान में जब से यूएस ने डिसाइड किया है कि वो अब जो है वहां से जाएगा, तो तालिबान जो है वो वहां पर काफी पावरफुल होकर आ रहा है और कह रहे हैं कि 85% तक, ठीक है, उसने एरिया को जो है अपने कंट्रोल में ले लिया है। और जैसे ही उसने अपने कंट्रोल में लिया, उसके बाद जो है उसने अपने जो रूल्स जो हैं वो लागू करने स्टार्ट कर दिए हैं, जिन्हें आप शरीयत रूल कहते हो। शरीयत आपको पता ही होगा कि इस्लामिक लॉ को, ठीक है, क्या बोलते हैं, शरीयत कहा जाता है। तो उसी को लॉ, उसी को लागू कर रहे हैं। जैसे क्या कह रहे हैं, वुमेन को जो है घर में रहना पड़ेगा, अगर बाहर निकलेंगी तो साथ में कोई ना कोई मेल रिलेटिव जो है उन फीमेल्स के साथ होना चाहिए, ठीक है। लड़कियों को गर्ल जो गर्ल्स जो हैं उनको स्कूल से क्या करते हैं, बैन करते हैं, भाई घर में रहो, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और अगर आप जो हैं इन चीज़ों को नहीं मानेंगी तो आपके ऊपर एडल्ट्री का केस लाया जाएगा, जिसमें आपको पत्थर मार मार के जो है मौत की सजा दी जाएगी। ऐसा नहीं कि फीमेल्स को ही, कुछ मेल्स को भी जो है पाबंदी लगाई है, लेकिन हाँ मेल्स के ऊपर कम है। जैसे क्या पाबंदियां हैं, क्या रेस्ट्रिक्शंस हैं, तो सबसे पहले तो ये दिया हुआ है कि भाई आपको शेव नहीं करना है, दाढ़ी बढ़ाओ, ठीक है जी। दूसरा क्या बोला है कि जी आपको जो है नमाज की जो प्रेयर है वो आपको अटेंड करनी है, नहीं करोगे तो फिर आपको जो है क्या मिलेगा, सजा मिलेगी। और ट्रेडिशनल क्लोथ्स पहनो, जो है इस्लाम के अकॉर्डिंग जो अलाउड है वो पहनो, बाकी नहीं। तो आप देख रहे हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम जो है अब देखने को मिलेगी, क्योंकि तालिबान जो है वो पावर में आ रहा है। अफगानिस्तान का मैं बता ही चुका हूँ, जो इसका जो बॉर्डर है वो तुर्कमेनिस्तान से लगता है, इसकी कैपिटल अश्काबाद है, ठीक है। फिर आपका उज्बेकिस्तान से लगता है, इसकी कैपिटल जो ताशकंद है। फिर तजाकिस्तान से लगता है, इसकी कैपिटल दुशांबे है। इसका चाइना से बॉर्डर लगता है, मैं बार बार बता रहा हूँ, लोग नहीं ध्यान देंगे कि चाइना से इसका बॉर्डर लग रहा है, ठीक है। तो ये चिकन नेक एरिया सा निकल जा रहा है, तो चाइना की कैपिटल बीजिंग आपको पता है। पाकिस्तान से लगता है, इसकी कैपिटल इस्लामाबाद है। ईरान से लगता है और इसकी कैपिटल क्या है, तेहरान है, राइट। तो जरा देखें, ये तो मैंने आपको बाउंड्री पहले भी बता दी थी, यानी कि कहीं से भी समुद्र से एक्सेस नहीं है, लैंडलॉक है ये, ठीक है। लैंडलॉक क्या होता है, जहां समुद्र को जिस कंट्री को एक्सेस नहीं होता उसे लैंडलॉक बोलते हैं। तो ये एक साउथ सेंट्रल एशियन कंट्री है, ठीक है। साउथ एशिया सेंट्रल एशिया दोनों को ही टच करता है, राइट। इसकी कैपिटल क्या है, काबुल, आप जानते ही हैं। फिर इसके फादर ऑफ अफगानिस्तान किसे कहते हैं, किसको कहते हैं, अहमद शाह अब्दाली को कहते हैं। वही अहमद शाह अब्दाली जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में मराठों को जिसने हराया था, राइट। फिर मेन लैंग्वेज क्या है इनकी, दारी और पश्तो। दारी ये एक पर्शियन टाइप की लैंग्वेज होती है, ठीक है, पर्शियन से मिलती जुलती लैंग्वेज होती है, तो दारी मैक्सिमम लोग ये बोलते हैं, और इसके अलावा आपका पश्तो बोलते हैं। डेमोग्राफिक है, 80% सुन्नी टाइप ऑफ मुस्लिम है और 19% जो है शिया मुस्लिम है, और 1% में बाकी आते हैं। लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है, हेलमंड जो है वहाँ की सबसे लंबी नदी है। इसके अलावा जो वहाँ का नेशनल गेम क्या है, वो है बुजकशी, ठीक है। इसमें क्या होता है कि घोड़े पर जो है दो टीमें होती हैं, जैसे पोलो नहीं होता उसी टाइप का, बस पोलो में जो है बॉल को मारते हैं और वहाँ पे बुजकशी में क्या होता है कि जो कोई बकरा हो या भेड़ हो, ठीक है, उसको मतलब कि क्या कहते हैं कब्जा करने की कोशिश करते हैं। और जैसे कि पोलो में जो है बॉल को उस जगह पे डाल देते हैं तो मतलब स्कोर हो जाता है। तो बुजकशी में क्या होता है कि बकरे को जो है एक उनका फिक्स पॉइंट होता है, वहाँ पर अगर जो डाल देता है तो वो उनका गेम जीत जाता है। एनीवे, अफगान जो हैं आपके ये कालीन बहुत अच्छे बनाते हैं, रग्स जो हैं मतलब कि बहुत ही पॉपुलर हैं अफगान का, ईरान का, बहुत ज़्यादा पॉपुलर इनके कालीन। अफगानिस्तान का जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है एग्रीकल्चर है, लेकिन इसके अलावा जो है वहाँ पर नेचुरल रिसोर्सेज भी बहुत सारे हैं, इसीलिए आपने देखा होगा कि नाटो कंट्रीज जो हैं काफ़ी इंटरेस्टेड थे, इसलिए वो छोड़ नहीं रहे थे। क्लियर है। लेकिन इसके अलावा और क्या है तो आप लोग जानते हो कि वो लोग अफीम की खेती काफ़ी कर रहे हैं, 300% से ज़्यादा की जो है इंक्रीजमेंट देखने को मिली है। तो ये अफगानिस्तान के बारे में बेसिक बेसिक बातें थी जो आपको पता होनी चाहिए। तो इसी के बेस पर क्वेश्चन है, which of the following statement is और is और are not correct about the Afghanistan. Afghanistan एक लैंडलॉक कंट्री, आपको बताने की सही है कि नहीं है। Buzkashi is the Afghanistan national game, आपको बताने सही है कि नहीं है। अहमद शाह दुर्रानी या Ahmad Shah Abdali is the is known as the father of nation of Afghanistan, ठीक है, है या नहीं आपको बताना है। दारी एंड दारी पर्शियन मैंने आपको बताया था, Pashto are the official language of Afghanistan. अब ये चार ऑप्शन आपको अगर वन टू थ्री सही है तो आंसर ए होगा, अगर one three four one three four सही है तो आंसर बी होगा, और अगर टू थ्री फोर सही है तो आंसर सी होगा, और अगर इनमें से कोई भी सही नहीं है तो आंसर डी होगा। ठीक है, तो आपको बताना है, तो देखिए जरा, तो आंसर क्या होगा इसका, डी होगा। रीजन आप लोग जानते हो, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। इन्होंने क्या पूछा, नॉट करेक्ट, तो इनमें से कोई भी ऐसा लाइन नहीं है जो नॉट करेक्ट नहीं है, सभी करेक्ट है। ठीक है, और जब भी नॉन करेक्ट पूछे और सभी सही हो तो नन ऑफ these answer होता है। मैं बार बार ये करवा रहा हूँ क्योंकि यूपीएससी में बच्चे बहुत ज़्यादा ही गलत करते हैं, तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार इस तरह के क्वेश्चन करवा करवा कर प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। आरबीआई ने मास्टर कार्ड को क्या कर दिया, बैन लगा दिया है कि, कि वो जो है अब अपने नए कस्टमर जोड़ नहीं सकते, क्योंकि आरबीआई ने 2018 में जो है ये एक गाइडलाइन जारी की थी कि जितने भी आपके जो है ट्रांजैक्शंस करने वाली कंपनी है, एनबीएफसी है या क्या बोलते हैं या बैंकिंग कंपनीज हैं, ठीक है, उन सभी को ये इंश्योर करना है कि भाई आप जो हैं जो डाटा यहाँ से ले रहे हैं तो वो यहीं स्टोर करेंगे, India में स्टोर करेंगे, उसको बाहर स्टोर नहीं करेंगे। क्लियर है कि नहीं? लेकिन इन्होंने जो है फॉलो नहीं किया। इससे पहले इन्होंने जो है अमेरिकन एक्सप्रेस नाम का जो क्रेडिट कार्ड था उसको भी जो है बंद कर दिया था, उसको बाहर लगा दिया था, भाई आप नए कस्टमर नहीं बना सकते। ठीक है, तो देखिए जरा मास्टर कार्ड, वीजा और रुपए, ये तीन मेजर हैं आपके। तो फाउंडिंग डेट मास्टर कार्ड की क्या है आपकी 1966 में, वीजा की कब है 1958 में, और रुपे कार्ड की कब है आपकी 2014 में, राइट। तो यानी सबसे पुराना कौन सा होगा, वीजा हो गया।
एक्सेप्टेंस इसकी वर्ल्ड वाइड है, इसकी वर्ल्ड वाइड है, रुपए की India है। लेकिन India के अलावा जैसे सिंगापुर, ठीक है, भूटान, ठीक है, इन सब में एशिया में यूएई वगैरह में भी अब इसको धीरे धीरे एक्सेप्ट किया जा रहा है, ये ध्यान रखना है। अब सिर्फ India नहीं रहा है, धीरे धीरे इसका बढ़ा रहे हैं, लेकिन अब वर्ल्ड वाइड भी नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना है। मास्टर कार्ड की प्रोसेसिंग फीस जो है काफ़ी हाई होती है, वीज़ा कार्ड की भी काफ़ी हाई होती है, रुपए की क्या होती है, कम होती है। प्रोसेसिंग स्पीड की बात करें तो इन दोनों की जो है क्या है, थोड़ी स्पीड कम है, लेकिन रुपए क्योंकि नया आया इसलिए स्पीड काफ़ी अच्छी है इसकी। इंश्योरेंस कवर की बात करें, दोनों मास्टर कार्ड और वीज़ा ये दोनों यूएस की हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है, फाइनेंशियल कंपनी है तो दोनों कवर नहीं करती, लेकिन रुपए में जो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है तो ये अच्छी बात है, इस मामले में रुपए काफ़ी अच्छा है, ठीक है। रुपए आपका जो 2014 के आसपास ये आपका आया है, आरबीआई की कोशिश है कि भाई India जो है क्या करे, अपना पे गेट, पेमेंट गेटवे बनाए, क्योंकि हमें काफ़ी सारी फीस जो है इन कंपनीज को देनी होती थी, तो इसीलिए अगर हमारा अपना होगा इसके लिए जो है आरबीआई ने कंपनी बनाई थी, ठीक है, एनपीसीआईएल, ठीक है, तो इसीलिए बनाई ताकि रुपए हमारा अपना खुद का क्रेडिट कार्ड बन सके। एनीवे, तो देखें कि मार्केट की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो है रुपए के पास है, फिर India में वीज़ा के पास है और उसके बाद मास्टर कार्ड है, ठीक है, और इसका तो पत्ता ही कट गया, ठीक है। अब देखें आगे क्या होता है। तो आपके सामने क्वेश्चन है, which of the following statement is or are correct about the credit cards in India. Visa is the oldest payment system available for consumer and merchants. ये बताना स्टेटमेंट सही है कि नहीं है। RuPay is a domestic payment network offered by bank. RuPay क्या है? डोमेस्टिक पेमेंट नेटवर्क है। अब बताएं इसमें से कौन कौन से सही है। अगर सिर्फ फर्स्ट सही है तो आंसर ए होगा, अगर सिर्फ सेकंड सही है तो आंसर क्या होगा, बी होगा, दोनों सही है तो आंसर सी होगा, दोनों गलत है तो आंसर डी होगा। तो आंसर क्या होगा इसका, सी। क्यों? क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। मैंने आपको बताया था ये ओल्डेस्ट है, ठीक है, अभी हमने देखा था 1958 में इसकी स्थापना हुई थी, और रुपए आपका डोमेस्टिक है क्योंकि ये दोनों जो हैं यूएस के हैं, तो ये India का है, राइट। अब ये क्वेश्चन का जवाब आप लोग जो है मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है। Which of the following Olympics is being held in Tokyo recently? तो कौन सा जो है वो होने वाला है ओलंपिक टोक्यो में? Summer Olympics, winter Olympics, para Olympics और यूथ ओलंपिक्स, ठीक है। तो आपको बताना है कि tokyoolympics काफ़ी न्यूज़ में, तो कौन सा ओलंपिक के लिए वो न्यूज़ में है, ठीक है। तो इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में दें। और मैं देख रहा हूं कि अभी भी काफ़ी कम बच्चे जो हैं इसको जवाब दे रहे हैं। अगर मैं देखूं कि, अ, किस किस बच्चे ने जो है, अ, जवाब दिया है, तो चलिए मैं आप लोगों को उनके नाम बताता हूं, जिससे कि आपको ये पता चले कि कौन-कौन से बच्चे जो हैं, अ, आंसर कर रहे हैं। तो इसमें जो जवाब दिया है वो है योगिता ने दिया है, वेरी गुड योगिता। इसके अलावा, अ, काजल पुण्य ने दिया है, वेरी गुड। मुस्कान शौकीन ने दिया है, अ, खुशी श्रीवास्तव ने दिया है, महक जैन ने दिया है, अ, सुहानी कसेरा ने दिया है, योगेंद्र कुमार ने दिया है, अंकित कुमार ने दिया है, अंकित सिंह ने सॉरी दिया है, और इसके अलावा यक्ष घई ने भी सवाल पूछा है, सर इस वीडियो की पीडीएफ कहाँ से मिलेगी? तो एक्चुअली इसकी पीडीएफ जो है आपको हम लिंक दे रहे हैं, टेलीग्राम लिंक दे रहे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी बच्चों का जो है धन्यवाद कि आपने जो है इसमें इंटरेस्ट लिया, और मैं बाकी एस्पिरेंट से भी जो है ये अपील करूंगा कि आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें। कई बच्चे पूछते हैं कि सर इसमें पार्टिसिपेशन हमारा नहीं हो पाता, क्योंकि आप लॉगिन नहीं करते हैं। अगर आप अपना ईमेल लॉगिन करके जो है करेंगे तो डेफिनेटली आपका आंसर जो है ये हमारे पास रजिस्टर्ड होगा। एनीवे, हम जो है यूपीएससी से Prelims 2021 से रिलेटेड जो है Prelims की टेस्ट सीरीज जिसका नाम है टारगेट 120 प्लस, ठीक है। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जैसे आप लोग गेम में खेलते हैं कि पहले क्या होता है, फर्स्ट लेवल होता है, फिर सेकंड लेवल होता है, फिर थर्ड लेवल होता है। तो ऐसे ही हमारी टेस्ट सीरीज है जिसमें पहले बेसिक होता है, फिर आपका इंटरमीडिएट लेवल होता है, फिर एडवांस होता है। तो इस तरीके से आपका जो है क्या होता है, लेवल बढ़ता जाता है और आपका कोर्स भी अच्छे से कवर होता है। प्लस वन प्लस वन स्ट्रेटेजी होती है जिससे आपका रिविजन भी कवर होता है। तो कोर्स भी कवर हुआ, रिविजन भी हुआ, और जब आपका कोर्स कवर होगा और रिविजन होगा तो डेफिनेटली आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। तो अगर आप इस तरीके से अपना टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पे कॉल करें। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आप जो है फ्री डेमो टेस्ट के लिए भी जो है आप हमें कॉल कर सकते हैं। सब इसमें आपका जो है पाँच दस क्वेश्चन नहीं होंगे, मैं बार बार बता रहा हूँ, पूरे हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और वो यूपीएससी लेवल पे होंगे। यूपीएससी लेवल कैसा होता है कि करीब थर्टी परसेंट जो है ईजी होता है, ठीक है। फिर कैसा होता है, फिर आपका जो है फिफ्टी परसेंट जो है वो क्या होता है, एवरेज लेवल का होता है। फिर कैसा होता है, फिर आपका ट्वेंटी परसेंट जो है टफ होता है। तो ऐसा ही आपको टेस्ट मिलेगा, ये ध्यान रखना है। फिर इसके अलावा आरपीएससी के फॉर्म निकलने वाले हैं, नोटिफिकेशन जल्दी से निकलने वाला है। तो अगर आरपीएससी की क्लासेस चाहते हैं, उसके टेस्ट चाहते हैं, उसके नोट्स चाहते हैं, तो आप हमें इन नंबर्स पे कॉल करके जो है आप इन सारी चीज़ों को ले सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आंसर राइटिंग, क्योंकि यूपीएससी में रैंकिंग Prelims के मार्क्स से नहीं होता, किसके मार्क्स से होता है, वो मेंस के मार्क्स से होता है। और मेंस में जीएस और ऑप्शनल प्लस एसए, ये तीन आंसर राइटिंग इसकी जरूर करनी होती है। तो इसीलिए हमने क्या किया है कि आपको दो आंसर लिखने के लिए हम कहते हैं, एक स्टैटिक टॉपिक पर, एक जो है करंट टॉपिक पर, और वीक के लास्ट में जो है एक वीकली जो है एसे पर आपको लिखने के लिए कहते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके आंसर की क्वालिटी बढ़ती है। जब आपके आंसर की क्वालिटी बढ़ती है तो उसके बाद आप हम फिर क्वांटिटी पे जाते हैं और आपको फुल फ्लेज टेस्ट लेते हैं। तो अगर आप इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप इन नंबर पर कॉल करके हमें जो है इस टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैं फिर अपील कर रहा हूँ, आप लोग वीडियोस देखते हैं बट लाइक नहीं करते, तो मेरी आप लोगों से अपील है कि प्लीज़ इसको लाइक करें, ठीक है, ये ध्यान दें, राइट। दूसरा, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी तेज़ी से लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, बट और ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करने की जरूरत है क्योंकि सब्सक्रिप्शन लिस्ट में काफ़ी हम पीछे हैं। तो आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें, राइट, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि सबको फ़ायदा मिले, राइट, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज्ञान जो है वो बांटने से बढ़ता है, ठीक है। तो ध्यान रखें, इसको ज़रूर बांटें क्योंकि ज्ञान बांटने से बांटने से बढ़ता है।
ठीक है, thank you very much, God bless you all, जय हिंद।